तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy fourth semester medicinal chemistry में यूनिट नंबर थ्री, और यूनिट नंबर थ्री के लास्ट लेक्चर में हमने एसिटाइल कोलिन का बायोसिंथेसिस, केटाबोलिज्म, न्यूरोट्रांसमीटर, ये जो एसिटाइल कोलिन है ये रिलीज कैसे होता है और साथ ही साथ किन रिसेप्टर से जुड़ता है और क्या एक्शन लाता है, ये सारा हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि एसिटाइल कोलिन बनता कैसे है, रिलीज कैसे होता है, रिसेप्टर से जुड़ता कैसे है और कौन-कौन से एक्शन लेकर आता है। अब आज का जो आपका लेक्चर रहेगा वो रहेगा Parasympathomimetic एजेंट। यहाँ पर हमें देखना है कि ऐसे कौन से एजेंट है जो पैरासिम्पैथेटिक की तरह काम करे। पैरासिम्पैथेटिक का मतलब क्या होता है? आराम का मामला, बीपी कम, हार्ट रेट कम। अगर हमें कम करनी है तो हमें देना पड़ेगा Parasympathomimetic एजेंट। तो आज का लेक्चर इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हम SAR भी देखने वाले हैं। SAR का मतलब होता है स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप, किसका? पैरासिम्पैथोमिमेटिक का। तो लेक्चर में हम क्या-क्या देखेंगे? सबसे पहले Parasympathomimetic एजेंट को समझेंगे कि होता क्या है, फिर उसका SAR देखने वाले हैं, फिर उसका क्लासिफिकेशन हम देखेंगे। तीन तरह से हमने पैरासिम्पैथोमिमेटिक को क्लासिफाई किया है, direct acting, indirect acting और Cholinesterase reactivator. उसके बाद आपके सिलेबस में दो सिंथेसिस यहाँ पे दे रखी है, एक तो कार्बेकोल की और एक नियोस्टिग्मिन की। आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टार है, ठीक है। तो कार्बेकोल की और नियोस्टिग्मिन की हमें सिंथेसिस भी देखनी है। तो मैं रिपीट कर देता हूँ आज के इस लेक्चर में हमें क्या-क्या cover करना है। आज के इस लेक्चर में सबसे पहले हम समझेंगे Parasympathomimetic एजेंट होते क्या हैं, उसके बाद उसका SAR देखेंगे, उसके बाद हमें देखना है इसका क्लासिफिकेशन Parasympathomimetic एजेंट का, direct acting, indirect acting. Indirect acting को आप Cholinesterase inhibitors भी कह सकते हो, साथ ही साथ Cholinesterase reactivator. ये तीन तरह के क्लासिफिकेशन है। उसके बाद हमें यहाँ पर सिंथेसिस देखनी है कार्बाकोल की और नियोस्टिग्मिन की। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल बेसिक से मैं आपको समझाने वाला हूँ।
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन Depth of biology की एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा Depth of biology Application. चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
तो देखो, एक कहानी की फॉर्मेट में मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर खड़े हैं, ठीक है, और आपकी बॉडी में ब्लड प्रेशर बढ़ गया, हार्ट रेट बढ़ गई, तो इस कंडीशन में क्या होगा? अगर ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा तो दिक्कत आएगी, हार्ट रेट बढ़ जाएगा तो भी दिक्कत आएगी। तो इस कंडीशन में हमारे जो कोलिनर्जिक न्यूरॉन होते हैं ना, कौन से न्यूरॉन? कोलिनर्जिक न्यूरॉन। ये कोलिनर्जिक न्यूरॉन जो है ACH को निकालते हैं, एसिटाइल कोलिन को निकालते हैं। किसको निकालते हैं? एसिटाइल कोलिन को निकालते हैं। ये एक न्यूरोट्रांसमीटर है। तो हम बोल सकते हैं कोलिनर्जिक न्यूरॉन जो है कोलिनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर निकालते हैं, जैसे कि एसिटाइल कोलिन।
ये एसिटाइल कोलिन कहाँ पे जाएगा? रिसेप्टर पे जाएगा। और लास्ट लेक्चर में हमने देखा था जो एसिटाइल कोलिन के रिसेप्टर होते थे वो होते थे निकोटिनिक और मस्करेनिक। इन रिसेप्टर पे जुड़कर ये अपना एक्शन शो करेगा कोलिनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर, जिसका एग्जांपल है एसीएच। ये अपना एक्शन शो करेगा रिसेप्टर पे जुड़ के। और इसका एक्शन क्या है? इसका एक्शन है, एसिटाइल कोलिन का एक्शन है पैरासिम्पैथेटिक वाला। तो जो ये ब्लड प्रेशर, जो ये हार्ट रेट बढ़ रही थी ना, अब जब पैरासिम्पैथेटिक का फंक्शन एक्टिवेट हो जाएगा तो पैरासिम्पैथेटिक मतलब आराम का मामला, तो ब्लड प्रेशर भी कम और हार्ट रेट भी कम, इस तरह से होता है। ठीक है, अब मान लीजिए किसी कंडीशन में एसिटाइल कोलिन रिलीज ही नहीं हो पा रहा, तो जब एसिटाइल कोलिन रिलीज नहीं हो पाएगा तो क्या वो रिसेप्टर से जुड़ पाएगा? नहीं। और क्या रिसेप्टर से नहीं जुड़ पाएगा तो रिसेप्टर एक्टिवेट हो पाएगा? नहीं। और रिसेप्टर एक्टिवेट नहीं हो पाएगा तो क्या यहाँ पर हार्ट रेट कम हो पाएगी? नहीं। तो एक कंडीशन ऐसी आती है जब बॉडी में एसिटाइल कोलिन ही नहीं है। किसकी वजह से नहीं है? या तो एसिटाइल कोलिन बन ही नहीं पा रहा, फॉर्म ही नहीं हो पा रहा, या फिर एसिटाइल कोलिन रिलीज ही नहीं हो पा रहा, या फिर एसिटाइल कोलिन को तोड़ने वाला एंजाइम, जिसका नाम मैं आपको बताता हूँ, वेट ए मिनट, एसिटाइल कोलिन को तोड़ने वाला एंजाइम यहाँ पर आपको दिख रहा है कोलिनेस्ट्रेस। ठीक है, इसने बहुत ज्यादा काम कर लिया, कोलिनेस्ट्रेस ने बहुत ज्यादा काम कर लिया। अब कोलिनेस्ट्रेस क्या करेगा? एसीएच बनेगा तो कोलिनेस्ट्रेस उसे तोड़ देता है, तो एसीएच नहीं बन पा रहा किसी भी कीमत पे, या तो फॉर्म्ड ही नहीं हो पा रहा, फॉर्म हो रहा तो रिलीज नहीं हो पा रहा, या फिर जो एंजाइम है कोलिनेस्ट्रेस ये बनने ही नहीं दे रहा, कोलिनेस्ट्रेस बढ़ गया बॉडी में, तो ये क्या करेगा? एसिटाइल कोलिन को ब्रेक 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 कर देगा। तो तीनों कंडीशन में एसिटाइल कोलिन हमारी बॉडी में नहीं है। अब अगर एसिटाइल कोलिन की कमी हो गई, ठीक है, तो एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर से नहीं जुड़ पाएगा, तो एक्शन नहीं आ पाएगा। और रिसेप्टर से जुड़ के कौन सा एक्शन देता था वो? ब्लड प्रेशर को कम करता था, हार्ट रेट को कम करता था। तो अब मान लो कोई पेशेंट है और उसका ब्लड प्रेशर बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, पर उसमें एसिटाइल कोलिन नहीं है। मान लो ये पेशेंट है, इसका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हो रहा, पर इसके अंदर एसिटाइल कोलिन नहीं है, तो क्या यहाँ पर एसिटाइल कोलिन रिलीज हो पाएगा? जब है ही नहीं तो रिलीज भी नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा तो रिसेप्टर से नहीं जुड़ेगा, एक्शन नहीं आएगा, और जो इसका ब्लड प्रेशर बढ़ रहा था वो कम ही नहीं होगा। क्यों कम नहीं होगा? क्योंकि भाई में एसिटाइल कोलिन ही नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ेगा? सिलेबस में आप देखो, हमें देने पड़ेंगे Parasympathomimetic agents. नाम से पता लग रहा, पैरासिम्पैथेटिक वाले एजेंट, पैरासिम्पैथेटिक की तरह काम करने वाले एजेंट हमें देने पड़ेंगे। ठीक है, अब वो एजेंट तीन तरह से काम कर सकते हैं, या तो डायरेक्ट काम कर ले, या इनडायरेक्ट काम कर ले, या फिर Cholinesterase reactivator भी होते हैं कुछ।
ठीक है, तो पैरासिम्पैथेटिक एजेंट हम कब देते हैं? हम उस कंडीशन में देते हैं जब एसिटाइल कोलिन या तो बॉडी में बन नहीं पा रहा, रिलीज नहीं हो पा रहा, या फिर टूट बहुत ज्यादा रहा है, उसका कैटाबॉलिज्म बहुत ज्यादा हो रहा है। इन तीनों की वजह से एसिटाइल कोलिन जो है रिसेप्टर से अटैच नहीं हो पा रहा, और इस कंडीशन में हमें क्या देना पड़ता है? Parasympathomimetic agents देना पड़ता है, क्योंकि बीपी हार्ट रेट बढ़ रहा है तो उसको नॉर्मल में लाना है, तो पैरासिम्पैथेटिक का काम ही नॉर्मल में लाना होता है, तो हमें देना पड़ता है Parasympathomimetic agents. ठीक है, अभी जैसे मान लो मैंने कार्बाकोल दे दिया सपोज, तो कार्बाकोल मैंने दे दिया, ड्रग है ये, कार्बाकोल क्या करेगा? रिसेप्टर से जुड़ेगा, रिसेप्टर से जुड़ के इसको क्या करेगा? एक्टिवेट करेगा और फार्माकोलॉजिकल एक्शन लाएगा। Pa का मतलब फार्माकोलॉजिकल एक्शन लाएगा। एक्शन क्या लाएगा? बीपी कम करवा देगा, हार्ट रेट कम करवा देगा। ठीक है, तो इस तरह से काम चलता है। समझ में आ गया कब देना होता है? तो देखो मैंने यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि एसिटाइल कोलिन नहीं बन रहा, रिलीज नहीं हो पा रहा या उसका कैटाबॉलिज्म बहुत ज्यादा हो पा रहा है, तो तीनों ही कंडीशन में एसिटाइल कोलिन बाइंड नहीं हो पाएगा रिसेप्टर से, जैसे निकोटिनिक मस्करिनिक रिसेप्टर से बाइंड नहीं हो पाएगा, कोई भी एक्शन नहीं आएगा। अब इस कंडीशन में मान लो इस पेशेंट को दिक्कत है तो हमें क्या देना पड़ेगा? पैरासिम्पैथोमिमेटिक ड्रग्स देनी पड़ेगी, जैसे कि एसिटाइल कोलिन। अब एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर से जुड़ेगा, रिसेप्टर को एक्टिवेट करेगा और फार्माकोलॉजिकल एक्शन आएगा, बीपी कम, हार्ट रेट कम। तो ध्यान रखना पैरासिम्पैथोमिमेटिक हमें देने पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि वो एसिटाइल कोलिन को रिलीज करवाते हैं, या फिर सीधा एसिटाइल कोलिन दे दो आप, क्योंकि सिलेबस में आपको दे रखा है, देखो सीधा एसिटाइल कोलिन भी दे रखा है। चलो अभी हमें ये तो क्लियर हुआ कि पैरासिम्पैथोमिमेटिक का क्या काम है, हम ये क्यों देते हैं। ठीक है, अब हम समझेंगे इसका क्लासिफिकेशन। एक तो होता है direct acting होता है, एक होता है indirect acting, एक होता है Cholinesterase reactivator. चलिए इसका क्लासिफिकेशन समझते हैं। ये तो आपका इनडायरेक्ट वाला हो गया, डायरेक्ट पे भी चलते हैं, वेट ए मिनट। देखिए यहाँ पर आपको दे रखा है direct acting. तो direct acting में कुछ नहीं है, ये ड्रग क्या करेंगे मैं आपको बताता हूँ। ये जो ड्रग होते हैं ना direct acting वाले, नाम से पता लग रहा है direct acting, डायरेक्ट एक्ट करेंगे रिसेप्टर पे, और रिसेप्टर को क्या कर देंगे? एक्टिवेट कर देंगे। और जैसे ही रिसेप्टर एक्टिवेट होगा ना, यहाँ पर एक्शन आएगा। ठीक है, तो जो ड्रग्स होते हैं direct acting वाले, वो रिसेप्टर से जुड़ते हैं, रिसेप्टर को एक्टिवेट करते हैं और एक्शन लाते हैं। ठीक है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है direct bind on receptor and give action. ठीक, क्लियर हो गया आपको। तो direct acting में कौन कौन सी ड्रग्स आती है आप यहाँ पर देख सकते हैं। Direct acting में आती है आपकी एसिटाइल कोलिन, कार्बेकोल और भी बेथेनिकोल एंड मेथाकोलिन एंड पिलोकार्पिन। ये पिलोकार्पिन इंपॉर्टेंट भी होती है, पूछी जाती है दो मार्क्स में पिलोकार्पिन। तो यहाँ से अगर मैं इंपॉर्टेंस की बात करूं, तीन स्ट्रक्चर, एक तो एसिटाइल कोलिन, एक कार्बाकोल और एक पिलोकार्पिन, ये तीनों करके जानी है। कार्बाकोल की तो आपको सिंथेसिस भी है।
ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। तो direct acting काम कैसे करेगी? Direct acting direct receptor पे जाएगी, रिसेप्टर को एक्टिवेट करेगी, फार्माकोलॉजिकल एक्शन लाएगी और वहां पर ब्लड प्रेशर हार्ट रेट को कम कर देगी। Now second is indirect. अब इनडायरेक्ट कैसे काम करती है वो देख लो। देखो इनडायरेक्ट बोल लो या फिर आप बोल लो कोलिन एस्ट्रेस इनहिबिटर। क्या बोलोगे? Cholinesterase inhibitor. तो देखो कोलिन एस्ट्रेस का काम क्या होता है, जो कोलिन एस्ट्रेस होता है ना वो एसिटाइल कोलिन को ब्रेक कर देता है। क्या कर देता है? ब्रेक कर देता है। और जब एसिटाइल कोलिन ब्रेक हो जाएगा तो एसिटाइल कोलिन बॉडी में रहेगा ही नहीं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें देना पड़ेगा कोलिन एस्ट्रेस का इनहिबिटर। ये कोलिन एस्ट्रेस इनहिबिटर क्या करता है, ये उस कोलिन एस्ट्रेस को रोक देगा। I repeat, मैं आपको समझाता हूं। जो एसिटाइल कोलिन होता है ना वो एसिटाइल कोलिन ब्रेक हो जाता है। किसकी मदद से? एक एंजाइम है जिसका नाम है कोलिन एस्ट्रेस। अब ये ब्रेक हो जाएगा एसिटाइल कोलिन तो फिर किसी काम का नहीं रहेगा। तो हमें इसके ब्रेक होने को बचाना होगा ना, तो इस एंजाइम को हमें रोकना पड़ेगा। ये एंजाइम ही ब्रेक करवा रहा है, इसको हमें रोकना पड़ेगा। तो इसको रोकने के लिए हम जो देते हैं वो होता है कोलिन एस्ट्रेस इनहिबिटर। ठीक है, तो ये जो आपको ड्रग दिख रही है, जैसे कि आपको ये नियोस्टिग्मिन दिख रही है, ठीक है, और ये जितनी भी ड्रग्स यहाँ पे लिखी हुई है ये सारी कैसी है, कोलिनेस्ट्रेस इनहिबिटर है। मतलब जो कोलिनेस्ट्रेस एंजाइम है जो एसिटाइल कोलिन को तोड़ता है, तो ये जितनी भी ड्रग्स है ये सारी उसे रोकती है। मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ, ये जितनी भी ड्रग्स है ये सारी उसको रोकती है, ठीक है, इस एंजाइम को, क्योंकि ये एंजाइम हमारे एसिटाइल कोलिन को तोड़ रहा, तो हम इस एंजाइम को रोक देंगे इनहिबिटर देके। चलिए, अब इनडायरेक्ट दो तरह से होती है, एक तो होता है reversible, एक होता है इरिवर्सिबल। तो देखो reversible तो आपको नाम से पता लग रहा, रिवर्सिएबल मतलब क्या होता है कि अगर अटैचमेंट हो जाए तो वापस डी अटैच भी हो जाता है, हट जाता है। पर एक होता है परमानेंट अटैच होना, परमानेंट अटैच को हम बोलेंगे इरिवर्सिबल। इरिवर्सिबल मतलब एक बार जुड़ गया तो जुड़ गया। तो हमारा काम क्या था इनडायरेक्ट वाले का? इनडायरेक्ट वाले का हमने देखा कि ये जो है इस एंजाइम को रोक रहा था, कोलिनेस्ट्रेस को रोक रहा था। तो एक लिमिटेड टाइम के लिए रोके जहां तक तो सही है, पर अगर एक लिमिटेड टाइम से ज्यादा रोकने लग जाए तो दिक्कत है। तो लिमिटेड टाइम में किस में रुक रहा है? reversible वाले में, क्योंकि reversible वाले में क्या हो रहा था, जाके उस एंजाइम को वो रोकेगा और फिर थोड़ी देर बाद उस एंजाइम को छोड़ देगा, बोले तू काम कर। थोड़ी देर के लिए रोक रहा है, क्योंकि मान लो किसी का ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा हो गया तो थोड़ी देर रोक के उसका काम कर देंगे हम, तो थोड़ी देर के लिए रोक रहा है तो reversible, ठीक है। पर अगर परमानेंट ही ब्लॉक कर दिया, बेचारा जो एंजाइम था कोलिनेस्ट्रेस उस एंजाइम को परमानेंटली ब्लॉक कर दिया। अब एक बात बताओ कि अगर ये एंजाइम परमानेंटली ब्लॉक हो जाएगा तो क्या एसिटाइल कोलिन टूटेगा? नहीं टूटेगा। पर दिक्कत क्या है कि एसिटाइल कोलिन फिर बढ़ता जाएगा बॉडी में, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा और ये टॉक्सिसिटी कर देगा। तो ये भी दिक्कत है। तो ध्यान रखना, इनडायरेक्ट जो है दो तरह से काम करता है, एक तो करता है रिवर्सिबल, एक करता है इरिवर्सिबल। जो रिवर्सिबल होता है वहां पर एंजाइम को हम इनहिबिट तो करते हैं कोलिनेस्ट्रेस को, पर एक लिमिटेड टाइम के लिए। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कोलिनेस्ट्रेस, एक लिमिटेड टाइम के लिए। और सेकंड जो है आपका इरिवर्सिबल, यहाँ पर हम परमानेंट इनहिबिशन कर देंगे कोलिनेस्ट्रेस का। और अगर परमानेंट इनहिबिशन कर दिया कोलिनेस्ट्रेस का, कोलिनेस्ट्रेस ही नहीं रहेगा तो फिर एसिटाइल कोलिन बढ़ेगा और एसिटाइल कोलिन बॉडी में क्या करेगा, टॉक्सिसिटी करेगा। अब आप बोलोगे सर ये तो गलत बात है, अगर ये परमानेंट हम ब्लॉक कर देंगे कोलिनेस्ट्रेस को तो फिर तो दिक्कत हो जाएगी, एसिटाइल कोलिन बढ़ जाएगा, टॉक्सिसिटी आ जाएगी। तो इस कोलिनेस्ट्रेस को वापस चालू करो। तो कोलिनेस्ट्रेस को वापस चालू करने के लिए हमें देने पड़ेंगे कोलिनेस्ट्रेस रीएक्टिवेटर। नाम से पता लग रहा, वापस चालू करना, रीएक्टिवेट करना, री, ठीक है। तो कोलिनेस्ट्रेस रीएक्टिवेटर हमें देनी पड़ेगी क्योंकि बॉडी में टॉक्सिसिटी की कंडीशन आ जाती है, एसिटाइल कोलिन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो तीसरा क्लासिफिकेशन क्या है आपका, कोलिनेस्ट्रेस रीएक्टिवेटर, जिसका एग्जाम्पल आपको यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। और एक एग्जाम्पल आपको गूगल से करना है क्योंकि आपको कम से कम दो एग्जाम्पल तो याद रखने हैं, क्योंकि कभी टू मार्क्स में आपसे पूछ लें कि कोलिनेस्ट्रेस रीएक्टिवेटर बताओ क्या होते हैं, तो डेफिनेशन लिख के आपको क्या लिखना है कि कोलिनेस्ट्रेस रीएक्टिवेटर ऐसे रीएक्टिवेटर्स होते हैं जो कि कोलिनेस्ट्रेस एंजाइम को वापस रीएक्टिवेट कर दे ताकि वो अपना नॉर्मल फंक्शन कर सके। कोलिनेस्ट्रेस का नॉर्मल फंक्शन क्या है, एसिटाइल कोलिन को तोड़ना। फिर इसके दो ड्रग आपको याद होने चाहिए। तो देखो अभी तक हमने देखा Parasympathomimetic एजेंट होता क्या है, फिर हमने देखा उसका क्लासिफिकेशन डायरेक्ट, इनडायरेक्ट और कोलिनेस्ट्रेस रीएक्टिवेटर, ठीक है। अब आगे हमें क्या cover करना है वो देख लेते हैं। हमारा ये पार्ट हो गया, हमारा क्लासिफिकेशन हो गया। अभी हमारे पास क्या बचा है, एक तो SAR बचा है पैरासिम्पैथोमिमेटिक का, और दो सिंथेसिस बची है कार्बेकोल और नियोस्टिग्मिन की। तो सबसे पहले दो सिंथेसिस देख लेते हैं कार्बेकोल और नियोस्टिग्मिन की, उसके बाद सिर्फ SAR बच जाएगा तो वो देखते हैं, ठीक है। चलिए कार्बेकोल और नियोस्टिग्मिन की सिंथेसिस देखते हैं। ये सबसे पहले कार्बेकोल की देखो, ये नीचे नीचे जो दिख रहा है ना ये कार्बेकोल है, ठीक है, ये रहा नीचे नीचे कार्बेकोल। अब ये बनता कैसे वो देखो, सबसे पहले टू क्लोरो एथेनॉल लेना है, कार्बन क्लोरीन कार्बन OH, ऐसे भी आप लिख सकते हो। टू पे क्लोरो एथेनॉल, दो कार्बन है तो एथ, अल्कोहल है तो ऑल, टू पे क्लोरो, तो आप बोलोगे two chloro ethanol. Two chloro ethanol जो है रिएक्ट कर रहा है आपका यूरिया से। यूरिया का फॉर्मूला होता है N H two C double bond O एन एच टू, तो आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हो, ठीक है। तो two chloroethanol react with urea, I repeat, दो chloroethanol react with urea and form two chloroethyl. देखो कैसे बनेगा, वन कार्बामेट कैसे बनेगा, सुनो मैं आपको समझाता हूँ। आपने यूरिया ले लिया, ले लिया, टू क्लोरोएथेनॉल ले लिया, ठीक है ले लिया। अब देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन है तो एन एच एच इस तरह से दिखेगा, दो हाइड्रोजन है, ठीक है। देखो सबसे पहले तो यहाँ पे आप पानी निकाल दो, ये हाइड्रोजन लो, ये ओ एच लो और पानी निकाल दो। अब पानी निकालने के बाद आपके पास बचेगा कार्बन कार्बन क्लोरीन, तो कार्बन कार्बन क्लोरीन को एज इट इज अटैच करके यहाँ से एन एच ही रह जाएगा, क्योंकि वैलेंसी भी मेंटेन करनी है और एक हाइड्रोजन निकल भी गया, ठीक है। तो इस तरह से आपका बनेगा टू क्लोरो इथाइल कार्बामेट। अब उसके बाद इसमें हमें ऐड करना होता है ट्राई मिथाइल अमीन। अमीन का मतलब एन एच टू और ट्राई मिथाइल मतलब यहाँ पर तीन कार्बन है, ठीक है। तो ट्राई मिथाइल अमीन को हमें ऐड करना है इस स्ट्रक्चर में, जो स्ट्रक्चर है टू क्लोरो इथाइल वन कार्बामेट, इसमें हमें ऐड करना है ट्राई इथाइल अमीन। तो देखो आप यहाँ पर आप देखो N H two C double bond O O, तो ये देखो N H two C double bond O O, ये एज इट इज आ गया। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर एक कार्बन कार्बन, तो आप यहाँ पे देखिए कार्बन कार्बन। अब यहाँ से ये सी एल हट जाएगा, ये सी एल हटेगा और ये एन ट्रिपल सी ऐड हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं एन कार्बन कार्बन कार्बन। तो इस तरह से कार्बाकोल बनेगा। काफी इजी है, कुछ भी नहीं करना, बस यहाँ से सी एल हटा के इस एन ट्रिपल सी को अटैच कर देना है इस स्ट्रक्चर में, तो आपका बन जाएगा कार्बेकोल। देखो यहाँ पर मैंने आपको समझा दिया, बट आपको बनाना खुद को ही पड़ेगा, ठीक है। दूसरी सिंथेसिस देखते हैं। दूसरी सिंथेसिस है आपकी नियोस्टिग्मिन की। चलिए नियोस्टिग्मिन की सिंथेसिस देखते हैं। तो देखो यहाँ पर Synthesis of Neostigmine आपको दिखा रखी है, जिसमें आपको लेना है पिरिडीन थ्री ओल। ये पिरिडीन रिंग है और आप देख सकते हैं फर्स्ट यहीं से स्टार्ट होगा, सेकंड एंड थर्ड पोजीशन पे अल्कोहलिक ग्रुप है, तो हम इसे क्या बोलेंगे, पिरिडीन थ्री होल, ठीक है। इसकी रिएक्शन हम कराएंगे डाईमिथाइल कार्बामिक क्लोराइड। तो जब pyridine three ol diethyl carbamic chloride से रिएक्ट करेगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या होने वाला है, सिर्फ ये हाइड्रोजन और ये क्लोरीन निकलेगा, ये हाइड्रोजन चला जाएगा और ये क्लोरीन चला जाएगा, मतलब यहाँ पर एच सी एल रिमूव हो जाएगा और जो बचा हुआ है C double bond O N carbon carbon, तो आप देख सकते हैं C double bond O N carbon carbon as it attach हो गया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो स्ट्रक्चर है पिरिडीन के साथ ओ, यहाँ पर आप देखो ये पिरिडीन के साथ ओ एज इट इज है। तो करना कुछ नहीं है, सिर्फ एच सी एल निकालना है और बाकी जो भी स्ट्रक्चर दिख रही है उसको एज इट इज यहाँ पर एड ऑन कर देना है।
ठीक है, उसके बाद इसमें डालना है आपको C S three B R. क्या ऐड करोगे? सी एस थ्री बी आर को आपको ऐड करना है। तो जैसे ही सी एस थ्री बी आर आप ऐड करोगे, बी आर रिलीज होता है बी आर नेगेटिव फॉर्म में और नाइट्रोजन के ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। तो आप देख सकते हैं फाइनल स्ट्रक्चर में नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और बी आर जो है बी आर नेगेटिव की फॉर्म में रिलीज हो गया। और ये नाइट्रोजन जो पॉजिटिव चार्ज अब रख रहा है ये सी एस थ्री को अपने पास बुला लेगा क्योंकि बी आर तो छोड़ के जा रहा है। तो काफी सिंपल है, ये जो स्ट्रक्चर बनी थी इसमें ऐड कर दो C S three B R, B R तो नेगेटिव फॉर्म में रिलीज हो जाएगा और जो सी एस थ्री है वो नाइट्रोजन के पास जाके अटैच हो जाएगा। जैसा कि आप स्ट्रक्चर में देख पा रहे हैं सी एस थ्री जो है अटैच हो गया नाइट्रोजन के पास और बी आर माइनस जो है रिलीज हो गया। ये आपका बन गया स्ट्रक्चर। ठीक है, तो इस तरह से आपको नियोस्टिग्मिन वगैरह बनाना होता है। वैसे जब आप इसकी स्ट्रक्चर गूगल करोगे तो यहाँ पर आपको तीन कार्बन शो होंगे, जो नाइट्रोजन पॉजिटिव चार्ज रख रहा है वो इस तरह से तीन कार्बन आपको अटैच दिखेंगे और फिर इस फाइनल स्ट्रक्चर को आप बोलोगे नियोस्टिग्मिन। तो इसके स्ट्रक्चर में आपको एक बार बना के दिखा देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर ये जो नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है ये तीन कार्बन रखेगा और यहाँ पर सेम बाकी जो भी है सब कुछ सेम है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप मॉलिक्यूल चेंज करोगे, तीन मोल लोगे तो यहाँ पर तीन कार्बन जो है अटैच हो जाएगा। सिंपल सी बात है, मैंने एक से आपको करके दिखा दी, आप तीन से करना, तीन अगर आप यूज करोगे तो यहाँ पर आप तीन कार्बन इस तरह से अटैच कर सकते हो। ठीक है, तो ये हो गया आपका नियोस्टिग्मिन। तो हमने अभी तक देख लिया, यहाँ पर आप देखिए सब कुछ देख लिया, Parasympathomimetic agents देख लिया, क्लासिफिकेशन देख लिया, दोनों की सिंथेसिस देख ली। अब हम देखने वाले हैं last S A R of parasympathomimetic agent. तो चलिए स्टार्ट करते हैं SAR को। तो देखो मैंने आपको पहले ही बताया SAR का मतलब होता है स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप। ठीक है, अब Parasympathomimetic agents का SAR देखने वाले हैं। तो पैरासिम्पैथोमिमेटिक में आपको तीन ग्रुप दिखने वाले हैं, एसिटाइल ग्रुप, इथाइलिन ब्रिज, तीसरा है आपका क्वाटरनरी अमोनियम कैटायन। ठीक है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है एसिटाइल ग्रुप, इथाइलिन ब्रिज और क्वाटरनरी अमोनियम कैटायन। अब सबसे पहले जब आप SAR को स्टार्ट करोगे तो आपको देखना है स्ट्रक्चर को। स्ट्रक्चर में आपको तीन चीजें दिख रही है, एसिटाइल, इथाइलिन और क्वाटरनरी। तो आपको क्या बोलना है, पहला point, acetyl group is essential for the activity. अगर इसको हम रिमूव करेंगे या रिप्लेस करेंगे तो एक्टिविटी चेंज हो सकती है, बढ़ भी सकती है, कम भी हो सकती है। तो हम क्या लिखेंगे, चेंज। दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे, ethylene bridge is essential for the activity. अगर इथाइलिन ब्रिज में कोई ब्रांचिंग करी, इथाइलिन ब्रिज को सब्स्टिट्यूट करा, रिमूव करा, तो एक्टिविटी क्या हो सकती है, चेंज हो सकती है।
तीसरा point, quaternary ammonium cation is essential for the activity. If we replace, remove और substitute this group then activity may be change. तो देखो बढ़ भी सकती, कम भी हो सकती, तो हम चेंज लिख सकते हैं। तो अभी हमने स्ट्रक्चर देख के ये तीन पॉइंट तो बना दिए, ठीक है। अब देखो आगे जो मेन पॉइंट्स है, ये जो एसिटाइल ग्रुप आपको दिख रहा है, ये एसिटाइल ग्रुप को अगर मैं कार्बामेट ग्रुप से रिप्लेस कर दूं, ठीक है, कौन से ग्रुप से, कार्बामेट ग्रुप से अगर मैं रिप्लेस कर दूं एसिटाइल ग्रुप को, तो यहां पर एक्टिविटी भी बढ़ेगी और स्टेबिलिटी भी बढ़ेगी। मतलब यहां पर जो एसिटाइल ग्रुप लगा है, अगर इस एसिटाइल ग्रुप की जगह मैं कार्बामेट ग्रुप लगा दूं, ये जो एसिटाइल ग्रुप SAR में लगा है, पैरासिम्पैथोमिमेटिक स्ट्रक्चर में एजेंट में लगा है, इस एसिटाइल ग्रुप की जगह अगर मैं कार्बामेट ग्रुप लगा दूं तो इस कंपाउंड की activity as well as stability दोनों बढ़ जाएगी। ठीक है, पहला पॉइंट क्लियर हो गया आपको। तीन पॉइंट तो हमने पहले ही कर लिए थे, ये फोर्थ पॉइंट हो गया हमारा। उसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है एस्टर ग्रुप। ये जो एस्टर ग्रुप है, अगर इस एस्टर ग्रुप की जगह मैं कीटोन और ईथर लगा दूं, कीटोन या फिर ईथर लगा दूं, तो भी स्टेबिलिटी और एक्टिविटी बढ़ेगी। तो हमने क्या देखा, या तो एसिटाइल ग्रुप की जगह कार्बामेट ग्रुप लगा दो, स्टेबिलिटी एक्टिविटी बढ़ा लो, या फिर ये जो आपका एस्टर ग्रुप है, इस एस्टर ग्रुप की जगह कीटोन और एथर ग्रुप लगा लो, तो भी आपकी एक्टिविटी और स्टेबिलिटी बढ़ेगी। उसके बाद आपको यहाँ पे दे रखा है इथाइलिन ब्रिज, ठीक है, तो इसके बारे में देखते हैं। देखो इथाइलिन ब्रिज पे एक आपको दे रखा है अल्फा कार्बन, एक आपको दे रखा है बीटा कार्बन, ठीक है। तो देखो यहाँ पर एक तो हो गया आपका अल्फा कार्बन, एक हो गया आपका बीटा कार्बन। तो अगर अल्फा कार्बन पे आपने ब्रांचिंग करी, ब्रांचिंग का मतलब क्या होता है, इस तरह से कार्बन की इस तरह से ब्रांचिंग हो जाती है, लंबी चेन एक तरह से बोल सकते हैं, वो भी फैल कर, ठीक है। तो अगर कार्बन की ब्रांचिंग अल्फा कार्बन पे हुई, ठीक है, अल्फा कार्बन पे अगर हमने ब्रांचिंग करवा दी, इस वाले कार्बन पे अगर हमने ब्रांचिंग करवा दी, तो ब्रांचिंग करवाने से क्या होगा, निकोटिनिक एक्टिविटी बढ़ेगी। निकोटिनिक एक्टिविटी का मतलब आप जानते हो ये पैरासिम्पैथोमिमेटिक है, पैरासिम्पैथेटिक की तरह काम करता है, तो पैरासिम्पैथेटिक के रिसेप्टर होते हैं दो, निकोटिनिक मस्करेनिक। तो अगर इस स्ट्रक्चर में आपने अल्फा कार्बन पे ब्रांचिंग कर दी तो आपकी निकोटिनिक एक्टिविटी बढ़ेगी। अगर आपने बीटा कार्बन पर ब्रांचिंग कर दी तो मस्करेनिक एक्टिविटी बढ़ेगी। तो ध्यान रखना, बीटा कार्बन पे ब्रांचिंग करने में मस्करेनिक एक्टिविटी बढ़ेगी और अल्फा कार्बन पे ब्रांचिंग करने पर निकोटिनिक एक्टिविटी बढ़ेगी। निकोटिनिक एक्टिविटी बढ़ने से क्या मतलब है, मस्करेनिक एक्टिविटी बढ़ने से क्या मतलब है कि हमारा जो ड्रग है उसके साथ जाकर बहुत अच्छे से बाइंड होगा, ठीक है। निकोटिनिक एक्टिविटी बढ़ने का मतलब है कि निकोटिन रिसेप्टर, जो निकोटिनिक रिसेप्टर है उससे जाके बाइंड होगा अच्छे से, ठीक है। तो हमने देख लिया एसिटाइल ग्रुप, इसमें देख लिए दो पॉइंट, इथाइलिन ब्रिज में भी दो पॉइंट देख लिए, अल्फा बीटा वाले तीन पॉइंट पहले देख लिए, टोटल सेवन हो गए। अब यहाँ पर देखो ये जो क्वाटरनरी अमोनियम कंपाउंड है इसके बारे में देखते हैं।
ये जो अमोनिया ग्रुप है यहाँ पर, ये जो नाइट्रोजन वाला ग्रुप है अमोनिया ग्रुप, अगर मैं इसे रिप्लेस करूं, replacement of ammonia group by groups like sulphonium से रिप्लेस कर दूं, फॉस्फोनियम से रिप्लेस कर दूं, तो एक्टिविटी खराब हो जाएगी। मतलब ये जो यहाँ पर नाइट्रोजन है ये एसेंशियल है, अगर मैं इसे सल्फोनियम से या फॉस्फोनियम से, सल्फर से या फॉस्फोरस से रिप्लेस कर दूं तो एक्टिविटी जो है खराब हो जाएगी। ठीक है, साथ ही साथ यहां पर जो आपको तीन कार्बन दिख रहे हैं, देखो मैं दिखाता हूं, यहां पर जो आपको तीन कार्बन दिख रहे हैं वन टू एंड थ्री, अगर आपको एक सब्सटीट्यूट करना है, इसकी जगह कुछ और लगाना है, जैसे मान लो OH लगा दिया तो चलेगा, पर अगर एक से ज्यादा सब्सटीट्यूशन कर दी, एक से ज्यादा कार्बन अगर चेंज कर दिए तो एक्टिविटी जाएगी। तो ध्यान रखना, जो नाइट्रोजन के साथ तीन कार्बन है, अगर एक का सब्सटीट्यूशन करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर एक से ज्यादा का सब्सटीट्यूशन कर दिया तो एक्टिविटी चली जाती है। तो इस तरह से हमने काफी सारे पॉइंट्स देख लिए हमारे SAR में, मैंने यहाँ पे लिखा भी हुआ है, एक सब्सटीट्यूशन करो एक्टिविटी नहीं जाएगी, more than one substitution activity loss. ठीक है, तो ये था हमारा SAR of Parasympathomimetic agent. तो आज के इस लेक्चर में हमने काफी कुछ देखा, Parasympathomimetic agents क्या होते हैं सबसे पहले वो देखा, फिर SAR देखा उसका, उसके बाद डायरेक्ट, इनडायरेक्ट और Cholinesterase reactivator ये हमने देखा क्लासिफिकेशन, फिर Neostigmine और कार्बाकोल की सिंथेसिस देखी। अभी जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं इनके आपको स्ट्रक्चर्स पीडीएफ में मिल जाएंगे, साथ में यूज भी लिखे हुए मिलेंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट लेक्चर आपका जो है वो रहेगा आपका कोलिनर्जिक ब्लॉकिंग एजेंट। तो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपको इस लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। नोट्स आपको Depth of biology Application में मिलेंगे। Depth of biology Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, वहां पर आपको पर डे के तीन एमसीक्यू मिलते हैं, फ्री लाइव सेशन मिलता है every Sunday 11 AM, chat section मिलता है जहां पर आप अपनी क्वेरी लिख सकते हैं, और भी काफी सारे फीचर है Depth of biology Application में नोट्स के साथ, तो जरूर डाउनलोड कीजिएगा। और TELEGRAM INSTAGRAM से भी जुड़ जाना, TELEGRAM पे अपडेट मिलेगा जो भी हमारा अपडेट्स रहते हैं, और INSTAGRAM पे मीम्स मिलेंगे। तो।